वान्स एगिन वेलकम बेक टो एंटरफाइस सर्वर ट्रेनिंग बिटी चैनल है आमादर आसके स्थार्शानल लो वार्लेस प्रिंचिपल अम्रा वार्लेस प्रिंचिपल हर मुद्दे आम्रा अलचना करभो नौन अबरलेपिंग वाईफाई चैनल SSID, Radio Frequency and Encryption Methodology निये अलचना शुरू करवारा आगे आम्रा आमादर CCNA New syllabus है कोतुरुक पुन्द आम्रा श्राश कुरत परला हम शीटे जुदी एक्टु देखी आठा होलो CCNA New syllabus आंड आम्रा कॉम्प्लीट कोरे छी अक्चिएली verify IP address and parameter आम्रा आशका आलचना कुर्भा Describe Wireless Principle तार्मुद ये चाटा ट्रोफिक्स निया आम्रा आलचना कुर्भा एंड आमादर next ट्रोफिक्स थाकवे भर्सी ओलेशन fundamental निये अथा सिस्कुर्ज भर्सी ओलेशन technology चाटना आलचना कुर्भा भा wireless communication की wireless communication usually involve that actions between two device without any cable connection अथा दूटा होस्टर मद बा दूटा device मद दूटाह डिवैसर मद विदाओ अनी केवल कनेक्षन मद में जे data transfer हा जे communication system से दके बल हाई wireless technology And wireless LAN must transmit a signal over radio frequency to move data from one device to another device सो आमरा बोल्षी जा एक्टा डिबाइस थेके आक्टा डिबाइस से कोमिनेक्शन हवे विदाउट एनी वायर अथात वायरलेसर मद्द में कोमिनेक्शन हवे होलो radio frequency standard for wireless communication. So, जयमन low frequency radio होलो 10.5 kHz and AM radio होलो 100 kHz to 1 MHz and 1 MHz to 10 MHz होलो short wave radio and FM होलो 10 MHz to 100 point something MHz. अट होलो FM radio हो जयननो and wireless communication करा जयननो होलो 1 GHz to आम रेखाँ 5.5 GHz पों तो यूस कुरती सी, जयरेके 5G बला होई. So, आमरा जानब्याखन wireless standard सम्भूर के, what is wireless standard? wireless standard की? अबंग I3FUL जये प्रोथिष्टर आसे, शे प्रोथिष्टर आसे, शे प्रोथिष्टर आसे 802.11 ए धरावनो जाई WLAN by wireless LAN standard defined to radio frequency आर यूस्ट वार्लेस लिंक. I3FUL जये प्रोथिष्टर आसे 802.11 wireless LAN जये प्रोथिष्टर आसे, शेटा आपनाके फोलो गोर्था अबे to use radio frequency. So, चोलू नम्रा wireless standard जये I3FUL 8011 जये प्रोथिष्टर आसे, शेटा देखे निंग. एटा होलो 802.11 wireless standard, जयमोन 802.11 standard ने मेटा, तर फ्रिकेंच लो 2.4 GHz, RF मने रडियो फ्रिकेंच एड शेट 1-2 Mbps, एड होक औ इंफरस्टरक्चर बोथ तोपोलोजी ते शेटा सपोर करवे, एड ट्रास्मिशन रेंच तर काबरे सोलो 20 meter, जये मेटा, CSMA, CA बोथ, एड दन 802.11 A, 5 GHz, आफ तो 54 Mbps, एड होक औ इंफरस्टरक्चर बोथ तेखनोलोजी सपोर करे, एड काबरेस रेंच होलो 25-75 CSMA CD बोथ सपोर करे, दन 802.11 B, 2.4 GHz, आफ तो 11 Mbps, एड होक औ इंफरस्टरक्चर बोथ तोफोलोजी सपोर करे, capture area होलो 120 feet, indoor range, indoor range can be affected by building materials, अथ आपनार, इंसाइड जये building जये मेट्रियल्स आशे, जयावन ग्लास आशे, आला से शेगलारू परे, काबरेस रेंच होलोजी काबरेस करे, जोदी बेशी barrier होलोजी काबरेस कर बे, देन होलो 802.11 G, 2.4 GHz, आप तो 24 Mbps, एधुक औ इंफरस्टरक्चर बोथ तोफोलोजी सपोर करे, 150 feet indoor, देन होलो 802.11, 2.4 GHz, तो 5 GHz बर्तो मना अम्रा जेटे युश्कूर्ति सी, 802.11, 802.11, शेटा आप तो 6 Mbps, 600 Mbps, एधुक और इंफरस्टरक्चर बोथ तोफोली सपोर्ट करे, छेटालो 175 plus feet in indoor and outdoor आरो अनेक बेशी और अल्सो इंडूर जे रैंस आपनार डिफेंड करे, बिलिंग मेट्रियार्स अपनार बिलिंग आर कॉन्स्ट्रक्शन हो परे, CSMACD बोथ एक्सेशी सपोर्ट करे, साम राइखन जान्बो, वाट इज वाइफाई चैनल, वाइफाई चैनल की, वाइफाई चैनल is the medium through which our wireless network can send receive data, अथो तामाज ये wireless device आशे, wireless router आशे अथबा API आशे, ये वाइफाई चैनलर मद्दो में आपना data send अथबा रिसिप करे, जामान, for router, US standard नो जाई, जोधी 2.4 GHz आ router होए, ताहोले 11 अरोट आ चैनल तो इरी होबे, येबाँ 5 GHz आ जोन नो 45 चैनल तो इरी होबे, एबाँ आपना जे सोबीडा देख्टे बाथचन, शेटा होलो 2.5 येबाँ 5 GHz जे टेक्नोलजी शेटार वाइबलेंध, देखन 2.5 GHz शेटार वाइबलेंध टा अनेक बोरो, येबाँ, खुब फ्रिक्वेंटली जाच्छे, देखन 2.5 GHz येबाँ आपना जेटार वाइबलेंध टा अनेक शोटार रेंजर मोज़े, येबाँ खुब फ्रिक्वेंटली जाच्छे, देखन 2.4 GHz येबाँ आम राजान बो, नोन उबार्लेफिंग चैनल सम्बुल गे, वाट इस नोन उबार्लेफिंग चैनल, नोन उबार्लेफिंग चैनल बोलते हैं, आम राजानी जे, आमाँ देख मोस्ट फॉफुलेट टेक्नलोजी होलो, 2.4 GHz येबाँ 5 GHz Wi-Fi, आमाँ जो इदी 2.4 GHz येबाँ चैनल टा 2.4 GHz कास करें, ता होले शेकने एगारोटा चैनल तो ये आपनी जोखन आटो सिलेट कोरें तो ये तीन्टे चैनल मंदें कोमिनिक्शन होबें, ये शोर आपनी चैनल फिक्ष्ट कोड़ी तो बारन, एखना देखना जोदी 2.4 GHz येबाँ आपना चैनल टा आपना राउटर टा कोमिनिक्शन करें, ता होले एखने एखने चैनल गो और बार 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 आसाटर शेट शते शेट आके बलाहाई ओबालेफिंग वाइफिय चैनल, एबार आशन नऊ ओबालेफिंग चैनल, आम्रा जानी जे 5 GHz जे टाक्नोडोजी शेटा सर्भूचनोड ट्ुंट्य पुलेफिंग चैनल येबर अम्राद आलचोना करबो wireless topology निये So wireless topology 802.11 standard अनु जाई There are two main wireless topology, wireless topology तो दुईधर हने अम्राद जी wireless technology युश कुरी तो टोपोलोजी तो दुईधर हने अक्टोली infrastructure mode अक्टोली independent basic service set by IBSS जेटे के बला है Also अक्टोलोजी by adhose topology बला है आम रहाना अलचोना करबो infrastructure mode निये Wireless Client Interconnect via API That means आपनार wireless जे recipient device याशे जामन mobile laptop शेकला API माद में connect होभी, API मैंने access point Infrastructure mode अर्मोदे की-की include असे शेकला में देकबो जामन BSS, Basic Service Set जेटे के बला है जोदी single API interconnect all associated wireless client जोदी एक्टा मात्रो आपनार API होए तो शेटा के बला है BSS, Basic Service Set देन आशान BSSID, Basic Service Set Identifier is the unique machine readable identifier for API So that means आपनार API गुला जोदी एक्टा आर्क्टा शाते कनेक्ट कुरते चान तो प्रत्यक्टा एक्टा एक्टा आप्टा सेखने देखते बाद चैन ए Mac address गुला जोदी एक्टा आर्क्टा आप्टा API शाते कनेक्ट कुरते चानता होलो अभोश आपनाके ए BSSS ID में कनेक्ट कुरते होबे देन होलो service set identifier SSID जेते का आम्रा wireless by AP name में बोला थाकी बाहा आमादर जेए device जे नामे शूख कर आपनी wireless device जोखन सर्च देन wireless टा जे नामे शूख कर बे ए नाम्रा SSID आम्रा बोला थाकी इस human readable and non-unique identifier use जो एटा non-unique मानी आपने जे कोना नाम दिते बारन आपना माल्टीफोल डिवाइसे सेम SSID होआ लाग बेना एटा आपना प्रवाजन अनुशर आपना नेम दिबेन देन होलो distributed system DS, F is connect to the network infrastructure using the wired and DS such as Ethernet अथाथ एफिगूला जे इन दिबेसे सहते कनेक्टेड जमन सुषे सहते कनेक्टेड एखने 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 देखते बाचेन L3 सुषे सहते कनेक्टेड एटा के बालो है DS, distributed system देन होलो ESS, so ESS होलो हैने single BSS provide insufficient coverage, two or more BSS can join through a common DSS, और साता आम राजानी जे BSS जोहन बोली, BSS बोली जोहन एक्टा मात्र एपी ठागवे, single एपी ठागवे, and जोहन माल्टीफोल एपी कनेक्ट होबे एक्टा आरेक्टा सहते आबंग large area coverage करवे, शेटाके बालो है ESS, Extended Service Set एटाके infrastructure mode बला होए, आमरे एखन जर्न बो Adhook mode, बा Adhook Topology की, IBSS is defined as two device connected wireless in pair-to-pair, आपनार जे दुटा wireless device, एक्टा आरेक्टा सहतो सरा सरी connected थाके, एबंग only एदुटे device सहते P2P connection थाकवे, P2P connection थाकवे, 0.2 point connection थाकवे, शेटाके बला होए Adhook Technology, एखाने कुनो AP, कुन कुन की सियूज करा होए ना, शेटाके बला होए Adhook mode, एबंग आमरे अल्चना करवे, FE architecture, FE can network together in variety of architecture, एफिर जे access point था आर्किटाक्चर था होए, शेटा बिविन रखान आर्किटाक्चर होए दाके, scalability of network determine, which architecture is the most suitable for your given implementation, अथा आपनार organizational रूपर डिफेंड करे, आपनार design आपनार जे FE architecture की धरनार होए, आपनार की धरनार network चान, की धरनार scalability चान, की धरनार faster technology और की धरनार redundancy चान, शेटा रूपर एफिर architecture डिफेंड करे, बात एखने, generally autonomous FE architecture, FE दुई धरनार होए थाके generally, एक्ट होलो, autonomous FE, so autonomous FE की, autonomous FE is the self-contained device with both wire and wireless hardware, so that can bridge to wire, भीलेन, and infrastructure wireless belong SSID, और जे autonomous AP होसे, शे autonomous AP माल्टीफोल भीलेन डाटा केरी कोड़ता पारे, एबं, एक्टा AP, आरक्टा AP, शाथे securely, भीलेनर माध्द में कम्मिनेशन कोड़ता पारे, और इन डिवाईसर माध्दों कम्मिनेशन कोड़ता पारे, देन, इस autonomous AP, must configure with management IP address, और cloud architecture, एखने जे एफिगुला आशे, शेगुला देखेन, एगलो होलो distribution layer बाए access layer, एक्सेस layer सारा हो, शेशकूर जे wireless LAN टेक्मिनेशी आशे, शेटा शाते स्वारा शुरी connected, भाया IP, शो एखने access layer बाए distribution layer जोनो cable दियो connection थाकबे, एबं, IP दिये तार जे central management system आशे, DNA आशे, श accessible भाया using Telnet SSS और OIB interface, और था एफिगुला आपनी जेगुला अर्टनोमा सेपी, शे एफिगुला आपनी Telnet SSS और OIB इंटरफेसर मदों में आपनी रिमूट लोगेशन तेवा आपनी एक्सेस कोरते पार बेन, एबराशन, light OIT API architecture, so light OIT API मानी आम राद जेई access point गुला जेनर यूज कोरी, एगुला ते कोनो आपना रिमूट लोगेशन तेके manageable कोनो सिस्टेम नाई, एबर शेगुला सिस्कुर जे DNS सिस्टेम हाँसे, शेटे सते connect हार कोनो सुजुग नाई, और आपना cloud architecture ये एड़ हार कोनो सुजुग नाई, एबर एगुला जेनरल API आम जे ये तीन दर्ण होय थाके, एक्ट होलो, open standard, then होलो shared, then होलो EFE, accessible authentication protocol, so आमरा प्रथम में जानबो, what is open authentication system, so open authentication system, होयने wireless network is deployed a user known about the particular network using its services identifier, अथात आपनी जोखन SSID आपनी निदिश्टो करे दीबेन, एबाउं SSID जे password दे अथाकबे, शेटा आपना client recipient जानबे, एबाउं एई passwordर मद्धो में आपना wireless device से शाते connected होबे, शेटाके बल होय, open authentication, अथात आपना SSID हो दे अथाकबे, एबाउं आपना password आपना client इर कासे दे अथाकबे, आपना जे client तरकास आपनी password दे रागबेन, then होलो shared authentication, what is shared authentication, access point send unencrypted text message to in device, अथात आपना access point आपना जे wireless client आशे, तरकासे आपना text message पाठाबे, एबाउं आपना इन device जोधी, शे text message decrypt कोरे आबार आपना wireless device कासे पाठाबे आपना wireless then आपना के approve कोरे, तर IP प्रवाइड कोरबे, एबाउं आपना बल होय, shared authentication, as like three-way hand checking, एबाउं आपना EFE, EFE लो extensible authentication protocol, EFE is the most common method, because of EFE जे authentication आपना wireless API बार आउटर कासे कुनो दोरनेर username password थाके ना, शेटा जोनना अलादा server यूज़ कर होय, जयमन radius server, so wireless API एखाने just एक्टा media मिशेब कास कोरे, एखाने just शे एक्टा data send and receive कोरे जुन एक्टा media मिशेब कास कोरे, बाट तर स्वाकल authentication होबे, अन्नो शार्वार थेके, जयमन radius server, बास सिसकुर जे identity service अशे, शेर अथेके authentication होबे, आमरे बार आउचना करप wireless authentication method ने, wireless authentication method गुरला की की, जयमन WEP, WPA, WPA2 and WPA3, so what is WEP, wired equivalent privacy, it was developed by 1999 and still is highly vulnerability solution in WEP, यो अथात, एकोन WEP authentication method के हो यूश करे ना, एटा खुभी बाढ़ा मेलोब पोजिशन आसे, एबंग 2004 एटा के बैंड करा होए से, देनाशी आमरा WPA, Wi-Fi Protected Access, आपनी जोखन आपनार wireless device रभाई एपीर, password set को बेंड, ए अप्शुन गुले तोखन देख बान, आपनी की, कुन मेथोड ता दिये, authentication करता चान, देनाशीन WPA, जटा के बल होए Wi-Fi Protected Access, एई WPA शेटा आपनार अनेक strong encryption technology यूश करे छेटा के बल होए TKIP, encryption algorithm, एटा के बल होए next generation Wi-Fi security protocol, एबाँ एटा protected management system, रेजिमें फ्रेम् सिस्टेम यूज़ कोरे तार अथिन्टिकेशन अजन्ना डाट एन्क्रिप्टिकेशन करा जन्ना बाट WPA3 नॉट येट अवेलेबल रहना वेलेबल ना यह आपना अल्चोन ना करवो एन्क्रिप्टिंस निया जाबन TKIP, AES, and GCMP. So TKIP is most users and जाटा अनेक जिन्धर मार्केटे यूस होच छे TKIP जाए Wireless Encryption Methodology. Then TKIP परे अशलो लो Advanced Encryption Standard. जाटा WPA2 ते यूस कोरे थाके. Then होलो GCMP, जेलिली स्काउंट मूर्ट प्रोटोकल. इस रोबस्ट अथिनिकेशन अनक्रिप्शन, WPA3 अथा WPA3 जे अथिनिकेशन सिस्टेम आचे. शेरा ते GCMP encryption methodology यूस करा हाई. It's most secure and highly recommended. That's all for today about wireless technology. आमडा next video ते अलाशना करवा CISCOOL virtualization technology. Thank you, thank you for watching this video. See you next video.